Hello good evening everyone, मैं आदित्य वैभव बिहार अड्डा परिवार की तरफ से आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग मेरे पीछे थंबनेल पर देख ही रखे होंगे कि आज का जो हमारा टॉपिक है, गुड इवनिंग प्रहलाद, आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है हमारा पटना कलम। और पटना कलम यह जो है आपके bpsc mains का one of the very important topics है। और क्यों है ये इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये मैं आपको आगे दिखाऊंगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों में, और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि ये क्वेश्चन इस टॉपिक जो आने वाला आपका अगला 30 से 35 मिनट है, यह आपको आपके एग्जाम में 38 नंबर इंश्योर कर सकता है कैसे। तो दोस्तों, जब हम लोग bpsc mains की बात करते हैं तो bpsc mains का जीएस वन का सेक्शन 1 यह है आपके history and art and culture. और Art & Culture का मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप सबके सामने लगा रखा है। तो आप देखिए Art & Culture के अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अगर आप देखते हैं, गुड इवनिंग सबको, रवि, रोहिणी, प्रहलाद एंड एट शशिमाला यादव। जब Art & Culture का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखते हैं तो यहां पे देखिएगा मोर Art & Culture, ये मैंने आपको ऑलरेडी करा रखा है। पटना कलम तिरसठवीं बीपीएससी में, देखते जाइए, बस गिनते जाइए। पटना कलम 56 टू 59 बीपीएससी में, पटना कलम अड़तालीसवें से बावनवीं बीपीएससी में, इसके बाद हम देखते हैं पटना कलम आपके छियालीसवें बीपीएससी में आपके आ जाएगा। पटना कलम देखिए आप यहाँ पे, तो आपके पटना कलम छियालीसवें बीपीएससी में। इसके बाद फिर से वापस से हम देखते हैं यहाँ पे एक और बार हम लोग देखते हैं पालाट, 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 मोर पेंटिंग ऑफ बिहार, देखिए पेंटिंग ऑफ बिहार उनचालीसवें बीपीएससी में। तो देखिए अगर आप इस ट्रेंड को, खासकर पिछले 10 एग्जामों को ट्रेंड को, तो 10 में से बीपीएससी 4 बार पटना कलम पेंटिंग को पूछ रखा है आपके जीएस वन सेक्शन 1 में, और यह पोर्शन आपको 38 मार्क्स इंश्योर करा सकता है आपके अपकमिंग bpsc mains एग्जाम में। तो दोस्तों, जब जीएस वन की हम लोग बात करते हैं जो कि आपके 300 नंबर का होता है, इस 300 नंबर में से आपके Art & Culture से एक क्वेश्चन होता है जो मोर आर्ट, पटना कलम, मधुबनी पेंटिंग और आपके पाला आर्ट में से एक क्वेश्चन होता है, जिसमें ऑलरेडी हम लोगों ने मोर आर्ट एंड आर्किटेक्चर कर रखा है, प्लेलिस्ट ऑलरेडी बनी हुई है, आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और इसी का हम लोग दूसरा सीरीज आज हम लोग करने वाले हैं जो है हमारा पटना कलम पेंटिंग। तो दोस्तों पटना कलम पेंटिंग, मेरे पीछे एक इमेज आपको दिख रही होगी, पटना कलम पेंटिंग। गुड इवनिंग सबको, सूरज, शोभा और शशिबाला, रवि, रोहित, प्रहलाद, सूफिया रहमान, सबको गुड इवनिंग। एक बार आप सबसे रिक्वेस्ट है कि क्लास के लिंक को कॉपी कीजिए और अगर ये वीडियो, ये इनिशिएटिव हमारा पसंद आए तो अपने लोगों के साथ, अपने दोस्तों के साथ इस क्लास को जरूर से जरूर साझा करें और वीडियो को सब लोग जरूर से जरूर लाइक कीजिए।
मेरे पीछे आपको दो इमेज नजर आ रही होंगी। या आपके अगर आप एक एक इमेज को देखिएगा तो एक राजशाही इमेज है और दूसरे इमेज को देखिएगा तो बिल्कुल एक मतलब एक कहा जाता है ना कि बहुत ही फेमस कोट है, कहाँ राजा भोग वाला जो एक कोट हम लोग बोलचाल की भाषा में इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसा ही कुछ आप देखिएगा। यहाँ पे लोगों की रॉयल जिंदगी है, राजाओं की रॉयल जिंदगी जिसको हम लोग कहते हैं शाही जीवन, और यहाँ पे एक आम जिंदगी है, एक आम जिंदगी जो आम इंसान कैसे जीता है। तो इस पेंटिंग में आपको दो पहलू नजर आएंगे। तो जो पटना कलम पेंटिंग है दोस्तों, या Patna Kalam painting offshoot of Mughal painting, यानी कि मुगल पेंटिंग का ही एक आपके प्रारूप है। दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं मुगल के छठे बादशाह की, जैसा कि आप लोगों ने जाना होगा इतिहास में कि जहांगीर के समय में जो पेंटिंग्स का, जहांगीर के समय में पेंटिंग्स का एक स्वर्ण युग था, गोल्डन पीरियड ऑफ पेंटिंग होता है जहांगीर, जहांगीर के समय। उसी दौर में जो पेंटिंग्स है वो पेंटिंग्स आपके मुगल दरबार में जबरदस्त लेवल पे आपके बढ़ी थी, और यही पेंटिंग जब आपके जबरदस्त लेवल पे मुगल दरबार में आपके बढ़ी थी, उसी दौरान जहांगीर के बाद जो अगले शासक आते हैं, जिसका नाम आप बखूबी से जानते हैं शाहजहां, शाहजहां के बाद आपके औरंगजेब, और औरंगजेब तक आते आते जो कि मुगल बादशाह के छठे शासक थे, वो बेसिकली काफी ज्यादा आपके ऑर्थोडॉक्स थे, रूढ़िवादी थे, जिसके कारण इनके कार्यकाल में पेंटिंग, म्यूजिक और जितने भी आपके Art & Culture यानी कि कला और साहित्य की जितनी भी चीजें थी, उन सारी की सारी चीजों को बैन कर दिया गया, उन पे प्रतिबंध ला दिया गया। अब जब प्रतिबंध आ जाती है इन सारी चीजों पे, ठीक है, अब जब प्रतिबंध आ जाती है इन सारी चीजों पे, तो वहां के जो पेंटर्स थे, जिन पेंटरों की रोजी रोटी इन्हीं चीजों से चलती थी, वो अब क्या करेंगे, तो वह मूव करेंगे दूसरी जगह और वो जाएंगे मुर्शिदाबाद। और जब मुर्शिदाबाद में भी यही सेम समस्याएं देखने को मिलेगी तो वो मूव करेंगे कहां पे, तो मूव करेंगे पटना पे। और पटना में आने के बाद अब जो राजशाही यानी शाही जो दरबार है वो तो पटना में लगेगा नहीं, पटना में कौन मिलेंगे, आम इंसान। तो आम इंसान की वो फोटो बनाएंगे, उन्हीं के वो चित्र बनाएंगे और उन्हीं का चित्र बना करके उसको मार्केट में बेचेंगे और अपनी रोजी रोटी वहीं से करेंगे। तो इसी क्रम में जो एक आपके कल्चर, एक आपके पेंटिंग डेवलप हुई, एक चित्रकला डेवलप हुई, उसी चित्रकला को हम लोग कहते हैं पटना कलम पेंटिंग। तो यह था पटना कलम पेंटिंग का इंट्रोडक्शन। पटना कलम पेंटिंग आया कहां से, क्या प्रोसेस था पटना कलम पेंटिंग के आने का। अब रही बात, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि पटना कलम पेंटिंग के बारे में लिखिए, तो आइए जानते हैं कैसे किन-किन पॉइंट्स पे हम लोग पटना कलम पेंटिंग्स के बारे में इसको समझ सकते हैं और अपने शब्दों में किस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। मैंने जो कहानी बताई ये था आपका इंट्रोडक्शन, एक इतिहास पटना कलम पेंटिंग का कि कहां से ये पटना कलम पेंटिंग किस जगह पे पहुंचा और क्या इसके पीछे का प्रोसेस था, वो चीज मैंने आपको बताया। अब आइए जानते हैं इस पटना कलम पेंटिंग के बारे में।
तो इस पिक्चर से, इस इमेज से आप इस चीज को समझ सकते हैं, ये जो पटना कलम पेंटिंग है दोस्तों, यह आम इंसान की, एक कॉमनर की, एक कॉमनर की यानी कि एक आम इंसान की पेंटिंग है पटना कलम पेंटिंग। और पटना कलम पेंटिंग के बारे में अगर मैं आपको एक बात कहूं कि पटना स्कूल ऑफ पेंटिंग जो है, पटना कलम पेंटिंग जो है, इसको हम लोग अन्य नाम से भी जानते हैं। इस पॉइंट को आप जरूर अपने आंसर राइटिंग में लिखेंगे कि पटना कलम पेंटिंग को दोस्तों हम लोग अन्य नाम से जानते हैं और इसको हम लोग कंपनी पेंटिंग के नाम से भी जानते हैं। क्यों जानते हैं? क्योंकि दोस्तों हुआ क्या था कि जैसे आजकल के दौर की तरह नहीं कि सबके पास तीन चार आंखों वाला फोन था। जैसे देखिए मेरे भी फोन में आपको तीन आंखें नजर आएंगी, तीन कैमरा मेरे भी फोन में नजर आएगा। मेरे पास एक और फोन है, इस फोन में तो आपको चार कैमरा नजर आ जाएगा, देख सकता है आपको, देखिए एक दो तीन चार, चार कैमरा, इस फोन में तीन कैमरा। तो इतना इतना जो कैमरा होता था, ये सब कैमरा तो उस समय में इतना कॉमन था नहीं। तो लोग क्या करते थे, अपनी तस्वीर को, अपनी यादों, अपनी यादों को संग्रहित करने के लिए तस्वीरें बनवाते थे। और उस समय में कैमरा नहीं था तो तस्वीरें बनवाएंगे तो तस्वीरें कौन बनाएगा, जो पेंटर होगा। और कौन अपनी यादों को संग्रहित करेगा, एक कॉमन इंसान, एक आम इंसान। तो इसीलिए कॉमन मैन पेंटिंग कहते हैं, क्योंकि इसमें आम इंसान की तस्वीर जो थी वो अपनी बनवाते थे। और मैंने आपको इस चीज को ऑलरेडी समझाया कि यह मुगल चित्रों से लिया गया था और 18वीं और 20वीं शताब्दी के बीच यह विकसित किया गया। कारण यह था कि पहले जो मुगल पेंटर्स मुगल कार्यकाल में थे और औरंगजेब तक आते आते जब पेंटिंग्स और Art & Culture को यानी कि कला और साहित्य को मुगल काल में प्रतिबंध उस पर लग गया, तो ये सारे के सारे लोग आसपास के शहरों की तरफ मूव किए। पहले ये लोग जाते हैं मुर्शिदाबाद, फिर मुर्शिदाबाद के नाना प्रकार के जगहों पे शिफ्ट होना शुरू होते हैं और पटना में आकर के, पटना जो कि एक बहुत ही बड़ा इकोनॉमिक सेंटर डेवलप हो रहा था उस दौर में, वहां पे आकर के ये लोग डेवलप होते हैं। और यहां पे जिस शैली का ये लोग निर्माण करते हैं वही शैली आपके होती है पटना कला पेंटिंग। ठीक है, वही शैली आपके होती है पटना कला मेन पेंटिंग। ठीक, अब देखिए एक और चीज, वीक में दो दिन क्लास होगी आपकी मेंस की, तीन दिन, दो या तीन दिन आपकी क्लास होगी। ठीक है, मेंस की आपकी दो या तीन दिन क्लास होगी, इसी टाइम पे मैं बता दूंगा शेड्यूल। इसके अलावा मैंने प्लेलिस्ट ऑलरेडी बना दिया, मोर Art & Culture मैंने वहां ऑलरेडी पढ़ा रखा है, तो आप ऑलरेडी वहां देख सकते हैं। और आज मैं दूसरा आंसर ले रहा हूं, बाकी इस वीक में मैं इसके बाद एक, एक दिन मधुबनी पेंटिंग ले लूंगा, फिर आपको मैं दूसरे टॉपिक्स लूंगा, फिर जीएस टू के टॉपिक्स लूंगा, ऐसे कराकर मैं मेंस के सारे टॉपिक्स कराने की पूरी कोशिश करूंगा जितना ज्यादा हो सके। और यह जो है बिहार में वर्तमान रूप में अगर हम लोग देखते हैं तो बिहार में यह आपके पटना क्षेत्र के आसपास आपको डेवलप होता हुआ नजर आएगा। और यह जो है, ये पेंटिंग जो है आप देख सकते हैं, एक आम इंसान, एक आम इंसान की जिंदगी को दर्शाता है, जिसका ये बेस्ट एग्जांपल आप देख सकते हैं। एक आम इंसान है, एक पासी है, एक पासी मतलब कह सकते हैं एक आम इंसान है जो कि देख सकते हैं आप कि मतलब कि अपने इसमें मतलब कि तार के पेड़ से जो तारी निकालना है वो कर रहा है। यहाँ पे एक कॉमन महिला है जो महिला आपके मटके से पानी भर रही है या कुछ भी कार्य कर रही है, या फिर कोई धोबी है जो कपड़े धो रहा हो, एक कारपेंटर है, बढ़ई है जो कि लकड़ी के सामान बना रहा हो। इस तरीके की इमेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी।
बुलेट कार्ट, बुलेट कार्ट मतलब समझिए कि एक ऐसा इंसान जो कि मतलब समझिए टांगा खींच रहा हो, उस तरीके की इमेजेस आपको यहां पे देखने को मिलेगी, राइट। और यही जो पॉइंट्स है पटना कलम पेंटिंग का, आप लोग चिंता मत कीजिए, आप लोगों के लिए मैंने ना बहुत अच्छी अच्छी चीजें लाई है। क्या पता है, आप दिखाता हूं मैं आप लोगों को, आप लोगों को लगेगा सर हैंड रिटन नोट्स, इसके साथ आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिलेंगे। दिखा देता हूं मैं हैंड रिटन नोट्स आप लोगों के लिए, पहले आप लोग देख लीजिए उसको, फिर आप लोग को लगेगा कि सर हैंड रिटन नोट्स भी आप मेरे लिए लाए। देखिए यह है आप लोगों के लिए हैंड रिटन नोट्स, मेरा खुद का लिखा हुआ नोट्स, ये आपको मिल जाएगा। कैसे मिलेगा मैं आपको बता दूंगा। देखिए मेरा खुद का हैंड रिटन नोट्स है, लिखा हुआ है, मैंने खुद इस नोट्स को अपने हाथों से बनाया है, तो ये आपको मिल जाएगा, इसके लिए आप चिंता मत कीजिए, ठीक है। बाकी आते हैं हम लोग अपने टॉपिक को, पहले इस टॉपिक को समझ जाइए और इस टॉपिक को कैसे करना है, क्या डील करना है, ये सारी चीजें मैं आपको बताता हूं साथ ही साथ। बाकी हैंड रिटन नोट्स और इस पीपीटी आपको कहां से मिल जाएगी, तो इस पीपीटी को पाने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, तो सिंपल सा आप लोग को जाना है, टेलीग्राम पे सर्च करना है क्रैक इट विथ आदित्य, इसको सर्च कीजिएगा टेलीग्राम पे और यहां पे आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। अब आइए देखते हैं हम लोग इन बिहार, ये जो है बिहार में आपके प्रेजेंट डे पटना रीजन में आपके डेवलप हुआ। इसके बाद दोस्तों हम लोग बात करते हैं ध्यान से, इसके बाद दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि ब्रिटिशर्स जो थे उस समय में, जैसा कि मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि मेरे पास आज के डेट में जो मेरा फोन है उसमें तीन कैमरा है और मैं तो कैमरा का ज्यादा इस्तेमाल करता नहीं, बट शायद ये चौसठ मेगापिक्सल या पता नहीं चौरासी या समथिंग मेगापिक्सल का कैमरा है। अच्छा फोन है, ठीक ठाक फोन है, तो इसमें बेसिकली इतने अच्छे कैमरे मिले हुए हैं। और आप सबके पास सबके पास आज के डेट में Android phone is very common और अच्छे कैमरे वाले फोन तो बहुत कॉमन है, तो आप सबके पास बढ़िया बढ़िया फोन होगा, उसमें अच्छा अच्छा कैमरा होगा। लेकिन उस समय में ये जो कैमरा था, ये कैमरा उतना प्रचलित था नहीं, इनफैक्ट कैमरा का इन्वेंशन भी नहीं हुआ था। तो उस समय में ब्रिटिशर्स जो थे वो बेसिकली क्या करते थे कि अपनी पेंटिंग्स को वहां से खरीदते थे, उनकी पेंटिंग्स बनवाते थे और इन्हीं पेंटिंग्स को बेसिकली करवाते। ये स्टेटमेंट किनका कहा गया है कि ये स्टेटमेंट आपके कहा गया है श्री श्याम शर्मा, जो कि पूर्व प्राचार्य हैं Patna school of arts and craft के। उन्होंने कहा है कि अंग्रेज पटना से पेंटिंग को स्मृति चिन्ह के रूप में खरीदते थे, यहां के लोगों के जीवन शैली के साथ साथ पेंटिंग और परिवार का उदय होता था और इस कला रूप की उत्कृष्ट कृतियां देश के बाहर हुई। और यह स्टेटमेंट किनके द्वारा कहा गया है, तो श्री श्याम शर्मा पूर्व प्राचार्य हैं Patna school of arts and craft के। तो एक स्टेटमेंट अगर आप अपने आंसर में लिखिएगा तो इससे आपका आंसर और ठोस हो जाएगा। तो कभी भी आप जब अपने मेंस आंसर राइटिंग को लिखिए तो एक जो फेमस फेमस कोट, जो फेमस फेमस इंसान या उससे जुड़े हुए कोई इंसान है, उनके द्वारा उस चित्रकला के बारे में कुछ चीजें कही गई है तो उसको आप जरूर लिखिएगा। According to a famous, according to आप लिख लीजिएगा former principal of Patna school of art and craft, उन्होंने ये स्टेटमेंट कहा है। इस स्टेटमेंट को अगर आप लिख दीजिएगा तो आपका आंसर बहुत अच्छा हो जाएगा, इसलिए मैंने ये स्टेटमेंट आपके साथ साझा किया है। क्लियर है? हाँ बिल्कुल सर, मंजूसा पेंटिंग भी कराएंगे। अब देखिए आगे हम लोग बढ़ते हैं।
अब पटना कलम पेंटिंग के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं? अगर मैं आपसे पूछूं कि भैया आपको आंसर राइटिंग करना है तो आंसर राइटिंग के लिए आपके पास एक कॉन्क्रीट नॉलेज होना चाहिए, आंसर राइटिंग के पास एक ठोस आपके पास पॉइंट्स होने चाहिए। तो यह है आपके पॉइंट्स कि भैया कैरेक्टरिस्टिक विशेषताएं क्या है पटना कलम पेंटिंग की। तो पहला विशेषता सिंप्लिसिटी एंड ल्यूसिड। आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा सरल और सुबोध है। मतलब कि अगर आप देखिएगा किसी एक एक नॉर्मल सी जो भारी भरकम पेंटिंग्स को आप देखिए, यहाँ पे इस पेंटिंग को कंपेयर कीजिए, आपको पता चल जाएगा। मैं बार बार कंपेयर करूं, इस पेंटिंग को देखिए, यहाँ पे यहाँ पे रुकिए, मैं इसको इरेज कर देता हूं। इस पेंटिंग को आप देख सकते हैं, एक तरफ की पेंटिंग देखिए कितना तामझाम है, बैकग्राउंड बनाना पड़ रहा है, ये बनाना पड़ रहा है, यहाँ पे कुछ चीजें लिखनी लिखनी पड़ रही है, यहाँ पे इतना सारा तामझाम करना पड़ रहा है। लेकिन वही अगर पटना कलम पेंटिंग पे तो देखिए यहाँ पे कोई ज्यादा टेंशन नहीं, एक नॉर्मल सा इंसान बना दिए। अब जैसे माने चले इस पेंटिंग में इनके ऊपर प्रेशर भी होता था कि भैया राजा के अगर पेंटिंग इन्होंने राजा की तस्वीर खराब कर दी तो भाई डर की सजा, बहुत डर की सजा थी, राजा हमें दंड दे देगा। लेकिन यहां पे कोई ऐसा टेंशन नहीं, तो बिल्कुल एक फ्री हैंड में एक इजी और एक ल्यूसिड तरीके से, एक बिल्कुल आसान तरीके से आपकी पटना कलम पेंटिंग डेवलप होती हुई नजर आपको आएगी। और यहां हम देख सकते हैं इसका जो सबसे बड़ा कैरेक्टरिस्टिक है, इसकी सबसे बड़ी जो विशेषताएं हैं वह यह है कि यह सरल और सुबोध यानी कि सिंपली सिंपलिस्टिक एंड ल्यूसिड आपको नजर आएगा। इसके अलावा देसी और विदेशी तथ्यों का मिलन यहां पे हमें देखने को मिलता है। ना ये पूरी तरह से ट्रेडिशनल तरीके से है और ना पूरी तरह से फॉरेनर है, क्योंकि फॉरेनर लोग की भी तस्वीर यहां पे बनाई जाती है, जो बाहर से आते थे अंग्रेज लोग, उनकी भी तस्वीरें यहां पे लोग बनाते थे। तो हम कह सकते हैं यह बिल्कुल एक देसी और विदेशी तत्वों का मिलन है। दूसरी चीज, इस पेंटिंग की खास बात क्या थी कि यह पेंटिंग जो थी डायरेक्टली आपके ब्रश से बनाई जाती थी। कैसे? तो अमूमन दोस्तों हम लोग जब बचपन में तस्वीर बनाते थे तो क्या करते थे, याद कीजिए अपने बचपन के दिनों को, तो तस्वीर बनाते थे तो क्या करते थे भैया, एक लैंडस्केप बनाते थे, एक पेंसिल से ऐसे बनाते थे, एक ऐसे दो लैंड बना देते थे, एक ऐसे सूरज बना देते थे, ऐसे ऐसे सूरज बना देते थे, ऐसे सूरज को हंसता हुआ दिखा देते थे, यहाँ पे ऐसे कर देते थे और यहाँ पे एक नदी बना देते थे। फिर इसके ऊपर पेंसिल से बनाने के बाद मार्कर चलाते थे और मार्कर चलाने के बाद जैसे लिए मार्कर, मार्कर इसके ऊपर हमने चला दिया और मार्कर चलाने के बाद ये थोड़ा सा बोल्ड दिखने लगता था और फिर उसके बाद इसको हम लोग कलर कर देते थे और पहाड़ को हम लोग ब्राउन कलर से कलर कर देते थे, सूरज को हम लोग पीले कलर से कर देते थे। यही हमारा प्रोसेस होता था। इसको हम लोग ब्राउन कलर या नीले कलर से कलर कर देते थे, तो यही हमारा प्रोसेस होता था। लेकिन इस पेंटिंग की खास बात यह थी दोस्तों, ठीक है, इस पेंटिंग की खास बात यह थी दोस्तों कि यहां पे हमें देखने को मिल रहा था कि यह पेंटिंग सीधे तौर पे ब्रश से, मतलब ब्रश उठाया और ब्रश से सीधा पेंटिंग बनाना शुरू कर दिया। सोचिए कितने ये लोग उत्कृष्ट थे, कितने ये लोग परफेक्शन, किस परफेक्शन से ये लोग काम करते थे कि सीधा ब्रश से उठाया और ब्रश से सीधा खींचना शुरू कर दिया। और इस तरीके से ये सीधे ब्रश द्वारा बनाई गई पेंटिंग थी।
इसके अलावा हम देखते हैं no use of pencil, pencil का कोई इस्तेमाल नहीं। इतना ज्यादा परफेक्शन था इनको इन पेंटिंग्स पे कि यहां पे कोई भी पेंसिल का इस्तेमाल नहीं होता था। तकनीकी और कजली सेठी, और इस इस जो कला था, इस कला को हम लोग एक नाम से जानते थे तो कजली सेठी। याद रखिएगा, इस कला को एक नाम से हम लोग जानते थे, कजली सेठी के नाम से हम लोग जानते थे। ये कला जो था, इसको इस पॉइंट को लिखना न मत भूलिएगा अपने आंसर में कि कजली स्याही को, इस कजली स्याही को इस, इस नाम से हम लोग जानते थे, कजली स्याही। ठीक है, क्लियर है दोस्तों? चलिए अब देखिए आगे हम लोग देखते हैं, Foreground and background were not use in the painting, यानी कि हम देख सकते हैं कि बैकग्राउंड, अब देखिए यहां फिर से मैं आपके पेंटिंग्स पे ले जाऊंगा तो आप यहां देख सकते हैं एक जबरदस्त बैकग्राउंड, ये आपके मुगल पेंटिंग है, देखिए बैकग्राउंड है, लेकिन यहां पे आपको कोई बैकग्राउंड नहीं नजर आएगा, बिल्कुल सफेद है। तो यहां पे आपको बैकग्राउंड नजर नहीं आ रहा है। तो बहुत ही इसकी एक विशेषता थी कि इसमें कोई बैकग्राउंड नहीं दिखाया जाता। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे मैप पे, ये पटना कलम पेंटिंग है और ये मुगल पेंटिंग है, ध्यान रखिएगा। तो यहां पे आपको कोई भी बैकग्राउंड नजर आपको नहीं आ रहा होगा, जो कि इस पेंटिंग की अपने आप में एक जबरदस्त विशेषता थी, उस चीज को आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दोस्तों हम लोग देखते हैं यहां पे it was a small and detail paintings that focus majorly on theme. और यह जो थी बहुत ही छोटी और विस्तृत पेंटिंग थी जो कि केवल और केवल इसके विषय पर केंद्रित करती थी। आइए कुछ और उदाहरण देखते हैं, आगे मैंने बना रखा है, देखिए कुछ और उदाहरण। यह पेंटिंग देखिए, इस पेंटिंग में आप देख सकते हैं एक उदाहरण है, इस पेंटिंग में देख सकते हैं एक मुस्लिम वेडिंग। देख रहे हो, इस पेंटिंग को देखते ही आपको समझ में आ जाएगा क्या सीन चल रहा है, थीम पे, विषय पे आधारित है। बाकी आप यहां पे देखिए, जैसे देखिए आप, अगर मैं आपसे पूछूं, यह देखिए एक नॉर्मल पेंटिंग है, यह देखिए यहां पे कंपेयर मैं इसीलिए कर रहा हूं, यहां देखिए यह आपका नॉर्मल पेंटिंग है। इस पेंटिंग को देख के आपको यह नहीं पता चलेगा कि यहां पे राजा क्या कर रहा है। बहुत सारी चीजें कर सकता है, राजा रानी से बात भी कर सकता है, राजा रानी के साथ घूम फिर भी सकता है, कुछ क्वालिटी टाइम भी स्पेंड कर सकते हैं राजा रानी के साथ, या फिर राजा जो है रानी से कुछ बोल भी सकता है, या कुछ इनके बातें कर रहा होगा, या फिर मान के चले कि यहां पे इनके खुजली हुई होगी, खुजला रहा होगा, यह भी हो सकता है। थीम नहीं पता चल रही है। लेकिन जो पटना कलम पेंटिंग है, देखिए यहां से आराम से थीम पता चल रहा है कि ये पासी है, ये पासी हाथ में लेकर के आ रहा है, अपना कार्य करके आ रहा है, और ये महिला है, ये महिला पानी भर रही है। साफ साफ पटना कलम पेंटिंग में हमें पता चल जाता है थीम, उसका जो विषय है वह विषय हमें सीधा सीधा एक सिंपल सिंपल सिंपलाइट तरीके से हमें पता चल रहा है कि यहां पे कौन सा काम हो रहा है। ठीक है, तो पटना कलम पेंटिंग की खास विशेषता यह आपको नजर आ जाएगी कि यह स्मॉल डिटेल पेंटिंग होती है, बिल्कुल एक डिटेल विस्तृत पेंटिंग होती है जो आपके अपने विषय पे केंद्रित होती है। यहां तक समझने में किसी को कोई दिक्कत?
अब देखिएगा ध्यान से, यहां पे हम देखते हैं कि यह जो इसके जो ब्रश है, यह ब्रश जानवरों के फर से बनाए जाते हैं। अब एक प्रश्न आता है कि जो पटना Kalam Painting के जो ब्रश हैं, ब्रश में जो बाल होते हैं वो कहां से बनते हैं? तो जानवरों के फर से। उसमें घोड़ा होता है, इसके अलावा भैंस का पूंछ से, घोड़े की पूंछ से, इन सबों की पूंछों से जो भर होते हैं उससे इनकी पेंटिंग ब्रश बनाई जाती है और डायरेक्टली और डायरेक्टली ब्रश से ही ये पेंटिंग आपके की जाती है। और यह सबसे मुख्य विशेषता है आपके पटना Kalam Painting की, इसको आप लोग ध्यान रखिए और गांठ बांध के रख लीजिए। तो यह कुछ आपके विशेषताएं हैं पटना Kalam Painting की, जिसको आप अपने आंसर राइटिंग में अपने शब्दों में लिख सकते हैं। और मेरे क्या शब्द हैं जो मैंने आपको बोला है वो ऑलरेडी लिखी हुई है चीजें, तो याद रखिएगा कि हैंड रिटन नोट्स भी मैंने इसके साथ अटैच करके रखा है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। क्लियर है? चलिए यहां तक चलिए, ऑल राइट, चलिए बहुत बढ़िया तारी, बिल्कुल। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कॉमन पीपल, एक और इसकी विशेषता क्या है कि इसमें है कॉमन पीपल, यानी कि इसमें दोस्तों क्या आपको नजर आ जाएगा, तो इसमें दोस्तों आपको नजर आ जाएगा आम जनता। यहां पे अगर आप देखिएगा तो इसकी जो पेंटिंग्स है, इन पेंटिंग्स में जो है कॉमन पीपल यानी कि आम जनता की, आम जनता की जो तस्वीर है वो इसमें बनाई जाती है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि इसमें आपके आम जनता की तस्वीरें बनाई जाती है, जो कॉमन पीपल होते हैं, जैसा मैंने आपको दिखाया थोड़ी देर पहले कि आम जनता या आसपास का जो आपका माहौल कैसा है, समाज कैसा है, उन चीजों को ज्यादा दर्शाया गया है। तो कॉमन पीपल पेंटिंग्स भी हम इसको कह सकते हैं, आम जनता की पेंटिंग भी हम इसको कह सकते हैं। इसके अलावा इसका जो पेंटिंग है इसको डेवलप करने के लिए चित्र हाथी दांत, अभ्रक और बांस की छड़ी पर कागज पर विकसित किए गए, मतलब कि जो इनके जो कागज होते हैं वो कागज बांस की उससे बनाए जाते हैं और बिल्कुल एक नेचुरल पेंटिंग है। इनमें जो है बेसिकली हम कह सकते हैं कि इनमें जो इस्तेमाल होता है कलर का वो सब बिल्कुल नेचुरल है। जैसे कि मान के चलिए कि अगर इनको हल्का लाइट लाइट मतलब मान के चलिए लाइट कलर चाहिए, लाइट येलो कलर चाहिए, तो ये हल्दी को मिला देंगे किसके साथ, दही के साथ। हल्दी को दही के साथ मिलाएंगे तो लाइट येलो कलर मिलेगा और लाइट येलो कलर का इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरीके से बिल्कुल एक नेचुरल तरीके से कलरों का यहां पे आपके इस्तेमाल होता हुआ नजर आएगा। इंडो वेस्टर्न स्टाइल, मतलब कि यहां हमें यह नजर आता है कि यहां पे हमें यह नजर आता है कि इसमें इंडियन और वेस्टर्न भा, जो भारतीय और पश्चिमी, इन दोनों की सभ्यताएं यहां पे नजर आएगी, दोनों का जबरदस्त फ्यूजन नजर आएगा, दोनों चित्रकलाओं का जबरदस्त फ्यूजन यहां में नजर आता है, जो कि इस कला को बहुत ही ज्यादा यूनिक और बहुत ही ज्यादा सबसे अलग हट करके बनाता है। और इस पॉइंट्स को आप अपने आंसर राइटिंग में लिखिएगा तो आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स, एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाते हैं। या आपके जानवरों के फर से बनाए जाते हैं, जैसे भेड़ हो गया, जैसे आपकी बकरी हो गई, घोड़े हो गए, एटसेट्रा एटसेट्रा। और मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि यह डायरेक्टली क्या चीज से बनता है, तो इसमें कोई भी पेंसिल्स वगैरह का इस्तेमाल नहीं होता है, no use of pencil, pencil का कोई इस्तेमाल नहीं होता है, डायरेक्टली यह आपके ब्रश से ही बनाई जाती है, जो कि अपने आप में एक यूनिक यूनिकनेस इस पेंटिंग को आपके प्रदान करती है। आइए अब देखते हैं।
कजली स्याही जो है इसका एक टेक्निक है, मतलब इस जो टेक्निक है इसको हम लोग कहते हैं कजली स्याही। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया कि कजली स्याही जो है एक टेक्निक है और इसी टेक्निक से बेसिकली इसके आउटलाइंस को ड्रॉ किया जाता है, मतलब डायरेक्टली ब्रश से, डायरेक्टली ब्रश से जैसे एक इंसान बनाना है, मेरी तो पेंटिंग उतनी अच्छी नहीं है तो इंसान को बनाना है तो इंसान को बनाने के बाद क्या करते हो, डायरेक्टली बेसिकली क्या करते हैं कि भाई ऐसे ही करके डायरेक्टली क्या कर देते हैं, पेंटिंग ब्रश से वो इस इंसान को या किसी को भी बनाना हुआ तो आसानी से वो उसके आपके बना देंगे। क्लियर है? चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब देखिए आगे दोस्तों, अब देखिए famous painters of Patna Kalam painting and their work. अगर हम लोग बात करते हैं दोस्तों कुछ प्रमुख पटना कलम के पेंटर्स के बारे में, तो famous painters of Patna Kalam, इसके नाम कुछ इंपॉर्टेंट है तो याद रखिएगा। एक, एक नाम जो नाम है आपके सिवाला। सिवाला ने बनाया था एक मुस्लिम वेडिंग थीम, ये है वो फेमस पेंटिंग जो कि बहुत ही फेमस पटना कलम पेंटिंग है। कुछ एग्जांपल्स भी आपको अपने आंसर में लिखने पड़ेंगे, कुछ फेमस पेंटर्स के नाम जो पटना कलम से जुड़े हुए हैं, कुछ फेमस उनकी पेंटिंग्स के नाम जो पटना कलम के फेमस पेंटिंग्स हैं। तो याद रखिएगा दोस्तों, सबसे पहले आपके सिवाला, इनका बेसिकली मुस्लिम वेडिंग देख सकते हैं। इस पेंटिंग में जितनी खासियत मैंने आपको बताई, इसमें आपको सीधा सीधा सिंपल है, एक सिंपल पेंटिंग है। बैकग्राउंड देखिए कुछ नहीं, बिल्कुल सफेद देख सकते हैं आपको, बैकग्राउंड बिल्कुल सफेद और सीधा सीधा यह दिखा रहा है कि यह शादी का दौर है, मुस्लिम वेडिंग यहाँ पे आपके हो रही है, एक आपके मुहर्रम की, एक आपके मुहर्रम कह रहा हूं, एक मुस्लिम शादी यहाँ पे हो रही है। तो सीधा सीधा एक विषय पे यह पेंटिंग बनती है जो आप देख सकते हैं। अन्य एग्जाम्पल देखिए, गोपाल लाल के द्वारा बनाई गई होली की तस्वीर दिख सकता है आपको। यहाँ पे होली की तस्वीर पूरी की जा रही है, यहाँ पे हुक्का है, महिलाएं कुछ बैठी हुई है राजघराने की, यहाँ पे बिल्कुल खाना पीना मदिरा ये सब सारी चीजें हैं। तो यहाँ पे सीधा सीधा दर्शाया गया गोपाल राय द्वारा बनाई गई होली की पेंटिंग। यहाँ हम देख सकते हैं कि यह जो है बेसिकली एक बहुत ही शानदार नमूना है पटना कलम पेंटिंग का। एक और देखिए, महादेव लाल की रानी रानी गदपति, ये रानी गदपति की एक पटना कलम पेंटिंग है। बिल्कुल सिंपल सा लैंग्वेज, सिंपल सा ये है, सारी चीजों को दर्शा रही है बिल्कुल अच्छे तरीके से, कोई बैकग्राउंड का इस्तेमाल नहीं, बिल्कुल एक आम इंसान की। और इस पेंटिंग में आप देखिएगा बिल्कुल एक क्लैरिटी है, जैसे आम इंसान ये, जैसे ये इंसान के बारे में पूरी चीज हमें पता चल रही है, जानकारी प्राप्त हो रही है। जैसे कि इस इंसान का कलर क्या है तो सांवला है, हमें साफ पता चल रहा है। ये इंसान अधनग्न है, यानी कि ऊपर के कपड़े ये नहीं पहन रखा है। इसके अलावा ये सारथी है जो बेसिकली क्या कर रहा है तो इसको लेकर के जा रहा है, ये चीजें हमें सीधा यहां से पता चल रही है। ठीक है, अब देखिए आगे निकाह, बिल्कुल यह देखिए भारत माता की ईश्वरी प्रसाद वर्मा द्वारा बनाई गई भारत माता की पेंटिंग। इस चीज को आप देख सकते हैं, ये चीज क्लियर है कि भैया ये माता जी है। और ये माता जी बेसिकली क्या है तो यह बेसिकली पेंटिंग पूरी नहीं, यहाँ पे बेसिकली भारत का झंडा है, ये पेंटिंग पेंटिंग पूरी नहीं मिली मुझे, तो यहाँ सीधा सीधा क्लियर है कि ये भारत माता की पेंटिंग है जो कि बेसिकली आपके ईश्वरी प्रसाद वर्मा जी ने बनाई है भारत माता की पेंटिंग। और यह इसमें देखिए कितनी जबरदस्त क्लियरिटी आपको नजर आ जाएगी, पिक्चर देखते ही आप समझ जाएगा कि यह किस प्रकार की पेंटिंग है।
अमूमन जब हम लोग मिथिला पेंटिंग को देखते हैं तो वहां पे क्लियरिटी नजर नहीं आती है। मिथिला पेंटिंग कुछ इस तरीके से बनती है, एक जैसे पता चलेगा हाँ ये इंसान है तो इंसान बना दिया, ये फीमेल है तो इसको ऐसे कर दिया, चिड़िया है तो पता चल जाएगा कि भैया ये चिड़िया है, लेकिन कौन सी चिड़िया ये हमें मिथिला पेंटिंग में नहीं पता चलता। इस तरीके से मिथिला पेंटिंग बन जाती है। लेकिन पटना कलम पेंटिंग में आपको क्लियरिटी नजर आती है, उनका रंग रूप, किस तरीके के कपड़े वो पहन रखे हैं, इस तमाम तरह की चीजें आपको पटना कलम पेंटिंग में नजर आती है, जो मिथिला कलम पेंटिंग में आपको मिथिला पेंटिंग में आपको नजर नहीं आएंगी, जिसको मैं अगला सेशन लेने वाला हूं मिथिला पेंटिंग में, तो याद रखिएगा। बाकी आप लोग अपना प्यार बनाए रखिएगा तो मैं ऐसी सेशन लेते रहूंगा। आप लोग अपना प्यार नहीं बनाएगा तो सेशन को रोक दिया जाएगा। ऑब्वियस चीज है, जब आपका रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आएगा तो सेशन नहीं चलेगा। तो इसलिए जितना हो सके इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सब लोग जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि आपका यही शेयरिंग केयरिंग होता है। और प्लेलिस्ट मैंने ऑलरेडी बना दिया है मेंस का, आंसर राइटिंग का, तो उस प्लेलिस्ट को आप लोग देखना नहीं भूलिए, उस प्लेलिस्ट को जरूर आप लोग देखा कीजिए। अब एक प्रश्न आता है कि सर इतनी खूबसूरत पेंटिंग, इतनी अच्छी पेंटिंग, इसका डिक्लाइन क्यों हो गया फिर? What is the reason behind the decline of that Patna Kalam painting? अब यह पेंटिंग जो इतनी खूबसूरत है, यह पेंटिंग जो इतनी ज्यादा उत्कृष्ट है और उस समय के हिसाब से बहुत ज्यादा एडवांस है, उस पेंटिंग का गिरावट का क्या कारण है, उस पेंटिंग के डिक्लाइन का क्या कारण है, आइए जानते हैं। अब देखिएगा, चित्रों की मान्यता कम होने लगी। क्यों? क्यों चित्रों की मान्यता कम होने लगी? तो वक्त के साथ साथ बहुत सारी चीजें बढ़ गई। बहुत वक्त के साथ साथ क्या हो गया, कैमरा का आविष्कार हो गया। इसके अलावा इसके अलावा इसके अलावा क्या हो गया कि आसपास जो है मंजूसा पेंटिंग और मधुबनी पेंटिंग, ये दोनों वर्ल्ड क्लास पेंटिंग का जबरदस्त कंपटीशन इनको मिलने लगा। लोग अब रियलिस्टिक फोटो, तो अब जैसे आज के डेट में ही आपको अगर मैं बोलूं कि आपकी तस्वीर मैं बना दूं और कोई अगर आपको बोले कि भैया मिथिला, कोई आपको बोले कि भैया मैं तुम्हें धोबी की फोटो दूंगा और मिथिला कल मिथिला की फोटो दूंगा, मिथिलांचल पेंटिंग, तो आप लोग घर में मिथिला के पेंटिंग लगाइएगा, ज्यादा प्रेफर कीजिएगा और मिथिला पेंटिंग ज्यादा खूबसूरत होगा। क्यों? क्योंकि अब सबके पास कैमरा आ गया। आज के डेट में हैशटैग फोटोग्राफी करके इंस्टाग्राम पे इतने सारे अकाउंट्स चल रहे हैं, भैया माई हॉबी is photography. <laughs> क्यों भाई? तो वही चित्रों की मान्यता कम हो गई, चित्रों की मांग में भारी कमी आई और सबसे इंपॉर्टेंट पैट्रोनेज यानी कि संरक्षण का अभाव। जब आपके कैमरा का आविष्कार हो गया तो अंग्रेजों ने संरक्षण नहीं किया और आजादी के बाद जब बिहार में मिथिला पेंटिंग जब राइज करने लगी, मिथिला पेंटिंग जब अपने वर्चस्व में आ गई, उसके बाद इस पेंटिंग की ज्यादा संरक्षण इस पेंटिंग को नहीं दिया गया, क्योंकि मिथिला पेंटिंग इतने ज्यादा लेवल से आगे बढ़ गई और वर्ल्ड क्लास पेंटिंग कहलाई। तीसरा कारण तीसरा कारण मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो पेंटिंग थी ना, इस पेंटिंग को करते थे मेल यानी कि पुरुष, ये पेंटिंग को करते थे मेल यानी कि पुरुष। और वक्त के साथ ही साथ जब पेंटिंग की डिमांड कम होने लगी तो पुरुष जो थे उन्होंने क्या किया, एक काम छोड़ करके दूसरे कामों में लग गए, जिसके कारण ये painting generation to generation pass on नहीं हुई।
और वहीं मिथिला पेंटिंग को हम देखते हैं, जो पेंटिंग वहां की महिलाएं कर रही थी, उन्होंने क्या किया, जनरेशन टू जनरेशन अपने पेंटिंग को पास ऑन किया। और इसी क्रम में दोस्तों क्या हो जाता है कि महिला, इसीलिए कहा जाता है कि अगर महिला को आप शिक्षित कीजिए तो आप पूरे परिवार को शिक्षित करेंगे, अगर पुरुष को आप शिक्षित करेंगे तो केवल और केवल एक इंसान को शिक्षित करेंगे। तो महिलाओं ने क्या किया, जब पेंटिंग को पकड़ लिया तो महिलाओं के पेंटिंग पकड़ने के कारण क्या हुआ कि वो जनरेशन टू जनरेशन अगले जनरेशन में पास ऑन होती चली गई। और जब वो अगले जनरेशन में पास ऑन होती चली गई तो मधुबनी पेंटिंग आपको वही इंडिजिनस, वही पुराने फॉर्म में रहा है। लेकिन हम यहां देखते हैं, ठीक है, लेकिन हम यहां नखरा लड़का लड़की बिल्कुल, लेकिन हम यहां देखते हैं कि भाई आ, पटना कलम पेंटिंग जो है, यहां पे जो पुरुष मेल डोमिनेंट पेंटिंग थी, जिसके कारण क्या हो गया कि इस पेंटिंग को जनरेशन जनरेशन पास ऑन नहीं हुआ और वो इंडिजिनस फॉर्म में नहीं रहा। और आज की डेट में पटना कलम पेंटिंग अपने इंडिजिनस फॉर्म में नहीं है और वह डिक्लाइन की तरफ चली गई है। इसका सबसे वन ऑफ द रीजन आपको यह भी नजर आएगा। पश्चिमी क्षेत्रों में फोटोग्राफी का परिचय, यानी कि जो भारत के लोग थे वो तो गरीब थे, वो अपना फोटो तो बनवाएंगे नहीं महंगे महंगे पैसे दे करके, तो जो वहां के पश्चिमी क्षेत्र थे, अंग्रेज लोग थे, वो लोग अपना फोटो बनवाते थे। और हमें देखने को मिल रहा है कि वक्त के साथ क्या हुआ कि जब वह फोटोग्राफी की डिस्कवरी हो गई, फोटोग्राफी जब वह बनने लगा, फोटो कैमरा का जब इन्वेंशन हो गया, वहां का कैमरा का जब आविष्कार हो गया, उसके बाद वो लोग ज्यादा इंटरेस्ट लेने नहीं लगे, तो ये पेंटिंग डिक्लाइन हो गया। इसके अलावा प्रेस की स्थापना, जब प्रेस की स्थापना हो गई तो भैया प्रेस से चीजें छापने लगी, जो ऐसे चाहिए वैसी चीजें एक बन गया, उससे फोटो स्टेट तरह तरह की चीजें होने लगी, तो पेंटिंग के वहीं पे वर्चस्व खत्म। इसके अलावा political partition, social economic condition detail, यानी कि उस समय में लोगों का उतना मतलब आर्थिक और सामाजिक जो था, ये भी परिस्थिति भी थी, वो भी इसके फेवर में नहीं थी। अंग्रेज लोग थे, अंग्रेजों के बाद बिहार जब आजाद हुआ, भारत जब आजाद हुआ, तो वहां पे मिथिला पेंटिंग को ज्यादा तवज्जो मिलने लगी। तवज्जो क्या मिलने लगी, वहां पे वो इंडिजिनस फॉर्म में था, तो उसने बहुत ही ज्यादा रफ्तार से आगे छलांग लगाई, जो कि आगे हम लोग मिथिला पेंटिंग पढ़ेंगे आपके अपकमिंग क्लासेज में, तो वहां मैं आपको समझाऊंगा कि क्या था मिथिला पेंटिंग में खास और कैसे मिथिला पेंटिंग इतना खास बन गया। और आज के डेट में मिथिला पेंटिंग आपके वर्ल्ड क्लास पेंटिंग हो गया और पटना कलम पेंटिंग सिर्फ और सिर्फ बीपीएससी के जीएस वन के सेक्शन वन के सिलेबस में रह गया। सोचने वाली बात है कि मधुबनी पेंटिंग आज के डेट में वर्ल्ड क्लास पेंटिंग हो चुकी है और पटना कलम पेंटिंग सिर्फ और सिर्फ बीपीएससी के जीएस वन सेक्शन वन के सिलेबस में रह चुकी है। तो बहुत ही सोचने वाली बात है कि ऐसा क्या हुआ। तो ये मैं जब पटना कलम पेंटिंग का अभी पढ़ाया तो मैंने एक पॉइंट दिया, जब मिथिला पेंटिंग को पढ़ाऊंगा तो दोनों को कंपेयर करूंगा तो वहां पे मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। अब आइए हम लोग देखते हैं आगे। हो गया, बस यही था आपके डिक्लाइन का कारण। अब इसमें कंक्लूजन में हम लोग क्या डाल सकते हैं, एक कंक्लूजन अगर मैं आपको बोलूं, यानी कि निष्कर्ष अगर मैं आपको बोलूं कि कंक्लूजन में हम लोग क्या डाल सकते हैं इसमें, तो कंक्लूजन में दोस्तों हम लोग यहां पे यह डाल सकते हैं कि भैया सरकार को, मतलब कि ये डाल सकते हैं, पहला पॉइंट हम लोग यह डालेंगे कि जो पटना कलम पेंटिंग है, इस पटना कलम पेंटिंग के पास पोटेंशियल बहुत ज्यादा था, बट पटना कलम पेंटिंग ने, पटना कलम पेंटिंग के पास इतना पोटेंशियल था कि मधुबनी पेंटिंग से ज्यादा हो सके, बट टाइम के साथ उसको प्रॉपर पेट्रोनाइज नहीं मिला और ये डिक्लाइन की तरफ बढ़ गई। दूसरा वे फॉरवर्ड में हम लोग लिखेंगे कि आगे इसके लिए क्या करना चाहिए, वे फॉरवर्ड यानी कि आगे इसके लिए क्या करना चाहिए। तो इसके लिए सिंपल सा चीज है, गवर्नमेंट को एक प्रॉपर स्टेप्स लेने चाहिए और पटना कलम जो के जो इंडिजिनस पेंटिंग्स है उसको वापस से ठीक करने के लिए इसके लिए तरह तरह के स्कूल सिखाने के लिए करने चाहिए। जैसे मधुबनी पेंटिंग इतनी सारी आपके लोकल्स लेवल पे भी चलती है, बहुत सारी आ, सिखाने के लिए आपको नजर आ जाएगा। दरभंगा, मधुबनी, इन सब जिलों में, समस्तीपुर जो मिथिलांचल के जिले वहां पे लोकल्स लेवल पे नजर आ जाएगा मधुबनी पेंटिंग सीखे, कोचिंग, इस टाइप की चीजें। वैसे ही यहाँ पे भी पटना कलम पेंटिंग्स के भी कोचिंग्स वगैरह लोकल लेवल पे लोगों को फॉरवर्ड आना चाहिए या सरकार को प्रेरित करना चाहिए, कुछ फंड देना चाहिए ताकि इस जो पेंटिंग है पटना कलम पेंटिंग जो हमारे बिहार की पेंटिंग है, इस पेंटिंग को वापस से जागृत किया जाए और इंडिजिनस पेंटिंग जो हमारे बिहार की है वापस से अपने उसी प्रारूप में है जिस प्रारूप में शुरुआत हुई थी इसकी। इसके बाद बिल्कुल मेट्रो में भी हमें देखने को मिलता है मधुबनी पेंटिंग, लेकिन पटना कलम पेंटिंग हमें कहीं नहीं देखने को मिलता है। आज ही सुबह मैं आ रहा था तो मेरे मतलब कि समझिए कि मेट्रो के पूरे बाहर बिहार टूरिज्म का एड लगा था, मेरे मेट्रो पे ही लगा था बिहार टूरिज्म का एड, और आधा से ज्यादा वहां पे आपकी मधुबनी पेंटिंग ही नजर आ रही थी। इनफैक्ट बहुत सारे ट्रेनों में, बहुत सारे ट्रेनों में बिहार संपर्क क्रांति हो या पटना स्टेशन हो या फिर दरभंगा स्टेशन मैंने देखा जहां पे आपको मधुबनी पेंटिंग नजर आएगी और वहां से सजी हुई पेंटिंग आपको नजर आ जाएगी, ठीक है। लेकिन पटना कलम पेंटिंग में ऐसा कुछ हमें नहीं देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही गंभीर समस्या है जिसपे हम लोग को चर्चा करना चाहिए और कंक्लूजन और वे फॉरवर्ड में हम लोग इसको लिख सकते हैं। एक बहुत ही फेमस पेंटिंग है पटना कलम पेंटिंग, हाउस कार्ट की आप देख सकते हैं, एक घुड़सवार की आप देख सकते हैं, बहुत ही फेमस पेंटिंग। ये भी देखिए पटना कलम पेंटिंग का एक नमूना है, ये भी पटना कलम पेंटिंग देखिए कितनी ज्यादा डिटेलिंग है विथ नो बैकग्राउंड। यहां हमें साफ साफ पता चल रहा है कि ये बैल है और ये बैल बेसिकली दो बैल है, इस तरह की चीजें, ये इंसान है जो कि इसका सारथी है और ये कोई धनवान व्यक्ति है। साफ साफ देखिए डिटेलिंग में पता चल रहा है यहाँ पे हमें कि कौन सी कौन सी पेंटिंग है, देख सकते हैं आप लोग पूरे डिटेलिंग के साथ। अब देखिए इसका हैंड रिटन नोट्स, ये मेरा खुद का बनाया हुआ हैंड रिटन नोट्स है, देख सकते हैं आप लोग, ये मेरा खुद का अपना बनाया हुआ हैंड रिटन नोट्स है, इंग्लिश में है, बाकी हिंदी में मैंने आप लोग को समझा दिया। और यहाँ पे हिंदी वाले, हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स यहाँ पे हिंदी मीडियम्स में लिखी हुई वो अपने भाषा में लिख लेंगे। बाकी इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स, ये मेरा खुद का अपना हैंड रिटन नोट्स है, इन पीडीएफ्स को आप लोग पा सकते हैं। इन पीडीएफ्स को पाने के लिए टेलीग्राम पे आइएगा, क्रैक इट विथ आदित्य, इसको सर्च कीजिएगा और इससे आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा और वहां पे मैं आपको इस पीडीएफ को दे दूंगा। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। अब देखिए इसके बाद मेन फीचर्स, कैरेक्टर, वही चीज जो मैंने आपको बताया है वो सारी चीजें यहाँ पे आपके लिखी हुई है। कंक्लूजन में भी वही लिखा हुआ है कि भाई इसके रिसीव कर दिया और इसका जो ड्यू शेयर था इस पेंटिंग का, जिस पेंटिंग का ने पेंटिंग को और ज्यादा रिकॉग्निशन मिलना चाहिए था, वो रिकॉग्निशन इस पेंटिंग को आपके नहीं मिलता है। तो मैं उम्मीद करता हूं ये सेशंस आपको अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। प्लेलिस्ट ऑलरेडी बन चुकी है, जीएस वन करके मैंने ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना चुका है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है भाई, जितने भी लोग हैं आप लोग से रिक्वेस्ट है, जितने भी लोग हैं जितना हो सके इस सेशन को लाइक कीजिए और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, साझा कीजिए। और भैया आप लोग अपने मेंस की तैयारी को जबरदस्त तरीके से कीजिए। आज या कल में रिजल्ट आपके आने की संभावना है, तो ध्यान रखिएगा। और हिंदी में नहीं था, हिंदी में भी कर दूंगा, हिंदी में भी कर दूंगा, ग्रुप पे जाएगा हिंदी में भी कर दूंगा, ठीक है। हाँ लिखिए क्वेश्चन के डिमांड पे, क्वेश्चन के डिमांड पे, जैसे यहां पे हम लोग कंक्लूजन, वे फॉरवर्ड दोनों लिख, क्वेश्चन के डिमांड पे देख लीजिए। वे फॉरवर्ड इसमें हम जरूर लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि भाई हमें आगे का सोचना भी है, और कंक्लूजन इसलिए कि भाई कंक्लूजन एक हम लोग कंक्लूड करेंगे, तो दोनों चीज आ सकता है, डिपेंड अपॉन द क्वेश्चन, ठीक है। बाकी आप लोग लाइक करते रहिए और अपना प्यार यूं ही बनाते रहिए। एक बार सिलेबस का डिस्कशन कल कर दूं क्या? कल कर दूं क्या bpsc mains के सिलेबस का डिस्कशन? एक जेनरिक सेशन लगा दूं, bpsc mains का सिलेबस क्या है कल लगा दूं क्या? बताइए। चार बजे कल लगा दूं, चार बजे की bpsc mains का सिलेबस क्या है, या रिजल्ट आने, जिस दिन रिजल्ट आएगा ना, आज अगर रिजल्ट आ गया तो कल लगा दूंगा, कल रिजल्ट आया तो परसों लगा दूंगा। जिस दिन बीपीएससी प्रीलिम्स का रिजल्ट आएगा उस दिन लगा दूंगा कि bpsc mains का सिलेबस क्या है और इसको हम लोग कैसे अप्रोच करेंगे, इसका मैं लगा दूंगा उस दिन सेशन। क्लियर है? चलिए चलिए तब तक के लिए bye bye, take care, thank you and thanks for joining the class. मैं उम्मीद करता हूं ये क्लास आपको अच्छी लगी हो। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ साझा कीजिए, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल पर नहीं है तो। Thank you and thanks for joining the class. Bye bye.